आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी सा शेक, वो भी कोकोनट की मलाई का। तो मेरे पास बची थी कोकोनट की मलाई, मैंने सोचा मैं इसका क्या करूँ, तो मेरे दिमाग में आया इसको जो है कई बार क्या होता है ना, हमसे खाई नहीं जाती, थोड़ी हैवी सी लगती है, तो उस वजह से मैंने क्या किया, इसका शेक बना लेते हैं और शेक तो पिया जाता है। तो यहाँ पर कोकोनट की मलाई ले लेंगे, उसके साथ आप इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर थोड़े से बादाम, एक दो काजू लिए हैं। उसके बाद जो है इसको और भी ज़्यादा बढ़िया बनाने के लिए यहाँ पर मैं शहद का इस्तेमाल करूँगी। आप चाहें तो इसमें चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें क्या करना है, आपको कोई भी मिक्सी जार ले लेना है, तो इसके ऊपर वाला जो ब्राउन पार्ट है ना, हल्का सा आप उसको रिमूव कर देंगे। धोकर मैंने पहले से ही रखा हुआ था, बस ब्राउन पार्ट जो है मैंने सोचा कि साथ के साथ ही इसको जो है हटा दूंगी। तो इसमें अब हम क्या करेंगे, सारे मिक्सी जार में ऐड कर देंगे। और ये जो बादाम वगैरह है मैं इसमें कट करके ऐड करूँगी। आप इसमें कोई भी बादाम या फिर ड्राई फ्रूट्स का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, वो भी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया रहता है। धीरे धीरे आप इसमें सारी चीज़ें ऐड करते जाएंगे। और आपको जो है सोक किए हुए आलमंड्स पसंद है तो इसमें आप सोक किए हुए आलमंड्स भी ऐड कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसमें ऐड करेंगे दूध। दूध आप जो है स्किम्ड मिल्क भी ऐड कर सकते हैं, कोकोनट का भी दूध इसमें ऐड कर सकते हैं, आलमंड्स का दूध ऐड कर सकते हैं, घर में नॉर्मल दूध है अब वो भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि सबके अपने अलग-अलग चीज़ें होती है कि हमें ये दूध ज़्यादा अच्छा लगता है, हमें मिल्क वाला दूध जो नॉर्मल काउ मिल्क आता है वो नहीं पसंद, तो आप ये वाला ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिक्सी जार में बस क्रश करना है। अगर तो आप वेट लॉस पर हैं तो आप इसमें मीठा बिल्कुल मत डालिए, और अगर आप डालना चाहते हैं तो एक स्पून यहाँ पर शहद डाल सकते हैं, जो कि मैंने भी किया है। मैंने चीनी का इस्तेमाल नहीं किया है। और मैंने यहाँ पर शहद डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और उसके बाद आप इसको कंज्यूम कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिएंट से भरा हुआ है और जैसे कोकोनट वाटर होता है वैसे कोकोनट की मलाई जो होती है ना, हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा बढ़िया रहती है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई आउट कीजिए।